दोस्तों, क्या आप उस क्रांतिकारी का नाम जानते हैं जो भारत को आज़ाद कराने के लिए तिरसठ दिनों तक भूख हड़ताल पे था? क्या आप उस क्रांतिकारी का नाम जानते हैं जिसने netaji सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी और bhagatsingh तीनों लोगों का सहयोग किया था? नहीं ना, उनका नाम था Jatindranath das। Jatindranath das को उनके साथी प्यार से जतिन दा कहते थे। हम भी उनको जतिन दा ही कहेंगे। जतिन दा कहा करते थे कि गोली और फांसी से तो कई मरे हैं, लेकिन अनशन करते करते कोई नहीं मरा। जो अनशन करता है उसका मनोबल सबसे मजबूत रहता है। जिसका मनोबल थोड़ा सा भी कमजोर होगा वह अनशन नहीं कर पाएगा। आइए दोस्तों जानते हैं तन और मन से सबसे शक्तिशाली पुरुष Jatindranath das यानी हमारे जतिन दा की कहानी। 27 अक्टूबर 1904 को जतिन दा का जन्म कोलकाता में होता है। क्रांतिकारियों के बारे में एक बात जान लीजिए दोस्तों, हर क्रांतिकारी, भारत के लगभग क्रांतिकारी पहले गांधीवादी विचारधारा के थे। गांधीवादी विचारधारा के थे कहने का मतलब ये है कि गांधी जी को सपोर्ट कर रहे थे। वैसे ही हमारे जतिन दा भी थे। असहयोग आंदोलन में वह गांधी जी के साथ खड़े हुए थे। लेकिन दो घटनाएं भारत के इतिहास में ऐसी घटी हैं कि क्रांतिकारी गांधीवादी विचारधारा को छोड़कर हिंसक क्रांति के तरफ बढ़ चले थे। वो दोनों घटनाएं हैं jalaiwalabhagkand और चौरी चौरा कांड। असहयोग आंदोलन खत्म किया चौरी चौरा कांड के बाद जब महात्मा गांधी ने, तो जतिन दा ने भी महात्मा गांधी को छोड़ दिया, यानी उनकी विचारधारा को छोड़ दी। कुछ दिनों तक वह netaji के साथ रहे, लेकिन जब पहली बार उनकी मुलाकात bhagatsingh से होती है तो बाकी सब चीज़ें छोड़कर वह bhagatsingh के साथ चले जाते हैं और भारत को हिंसक क्रांति के जरिए आज़ादी दिलाने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। पहली बार उसी समय उनको जेल होती है और पहली ही बार उन्होंने दिखा दिया कि वो किस माटी के बने थे। वह जेल में 20 दिनों का अनशन करते हैं, यानी 20 दिन तक भूखे रहते हैं। जेलर डर जाता है, उनसे माफ़ी मांगता है और वहीं पर अंग्रेजी साम्राज्य उनके सामने झुक जाती है। ये थी भारत के माटी की ताकत जिसने एक जेलर को माफ़ी मांगने पर मजबूर कर दिया। इस उम्र में हमारी माताएं हमको घर से भी बाहर नहीं निकलने देती हैं, उस उम्र में जतिन दा जेल में थे और आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे थे। जब bhagatsingh से वह मिले तो उनकी विचारधारा हिंसक क्रांति के तरफ चल गई, इसलिए लाहौर षड्यंत्र में उनको ब्रिटिश पुलिस द्वारा पकड़ा गया। उस समय एक बात के लिए अनशन शुरू हुआ। वह बात थी कि राजनीतिक कैदी जो थे, जिनको पॉलिटिकल प्रिजनर कहा जाता था, उनको बड़े अच्छे खाने मिलते थे, बड़े अच्छे वस्त्र पहनने को मिलते थे, लेकिन जो क्रांतिकारी कैदी थे उनके साथ बड़ा बुरा होता था। उनके साथ सुलूक अच्छा नहीं होता था, ना खाना अच्छा मिलता था, ना वस्त्र मिलता था, ना रहने को जगह अच्छी मिलती थी। इसके लिए bhagatsingh के मार्गदर्शन में जतिन दा ने एक अनशन शुरू किया, एक भूख हड़ताल शुरू की।
वही अनशन जो उस समय वो जेलर को माफ़ी मांगनी पड़ी थी, उसी अनशन को दोबारा शुरू किया। में जेल में एक बहुत ही भयानक घटना घटी, जब अंग्रेजों को पता चला कि जतिन दा और उनके साथी ना खाना खा रहे हैं ना पानी पी रहे हैं, तो उनको ज़बरदस्ती पानी पिलाया गया, दूध पिलाया गया और तभी भी क्रांतिकारी दूध नहीं पी रहे थे। ऐसे ही जतिन दा के फेफड़ों में दूध चला गया और फेफड़ों में दूध चले जाने के वजह से उनका फेफड़ा फूल जाता है। वहाँ के पुलिस कहते हैं कि आप दवा ले लीजिए, लेकिन वह दवा लेने के लिए भी मना करते हैं क्योंकि वह अनशन पे थे। उसके बाद इमोशनली इमोशनली ब्लैकमेल करने के लिए पुलिस वालों ने उनके भाई किरण चंद्र को बुलाया कि अपने भाई को आकर देखो। तो उन्होंने किरण चंद्र को एक सिर्फ एक ही शर्त पे साथ रहने दिया कि किरण मुझको कुछ भी खाने कुछ भी पीने के लिए बाध्य नहीं करेगा, तभी वह मेरे साथ रहेगा। ऐसे ही करते करते बासठ दिन बीत गए दोस्तों। सोच पा रहे हो कि वो देश की आज़ादी के लिए बासठ दिनों तक ना कुछ खाए थे ना कुछ पिए थे। एक साला हम हैं कि एक दिन का भूख नहीं, एक टाइम का भूख नहीं बर्दाश्त होता है। तिरसठवें दिन अपने भाई को अपने गोद में लेकर वंदे मातरम और भारत माता की जय लगा रहे थे और तिरसठवें दिन उस वीर ने अपना प्राण त्याग दिया। और जब उनका शव कलकत्ता में निकला तो लाखों करोड़ों की भीड़ उनकी शव को देखने के लिए पीछे पीछे आई। दोस्तों, आज हम उन क्रांतिकारियों को भूल गए हैं। आज नहीं याद कि Jatindranath das कौन थे, जतिन दा कौन थे, उन्होंने देश के लिए क्या किया था। एक नेता और दो नेता के नाम हमको सिर्फ याद रहते हैं, बाकी किसी क्रांतिकारी के याद नहीं रहते। कहानी तो छोड़िए, नाम तक नहीं याद रहते। इसीलिए मैं अपने यूट्यूब चैनल पे उन क्रांतिकारियों का एक सीरीज चला रहा हूँ जिनके बारे में ज़्यादा बात नहीं होती, क्योंकि उनके बारे में बात करना भी एक क्रांति है, उनके विचारों को जिंदा रखना भी एक क्रांति है और उसी क्रांति को मैं लिए यहाँ पे खड़ा हूँ। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.